हेलो दोस्तों, मैं उमाशंकर आपको अपना channel tricky by US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के वैसे विद्यार्थी जो मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में फेल हो गए हैं, उनको एक बार फिर से jac board के तरफ से एक बार फिर उनको पास होने का मौका दिया जा रहा है और वे एक बार फिर से पास हो सकते हैं। मैट्रिक और इंटर वाले विद्यार्थियों, अर्थात वे एक बार फिर से पास हो सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, किस तरह से आप पास हो सकते हैं और को, ए, क्या, क्या है अपडेट उसके बारे में हम लोग विस्तार से इस वीडियो में देखते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, मैट्रिक एवं इंटर संपूरक परीक्षा के लिए आवेदन 5 जुलाई तक, अर्थात मैट्रिक और इंटर में जो विद्यार्थी फेल हो गए हैं उनके लिए जैक की ओर से संपूर्ण परीक्षा अर्थात कंपार्टमेंटल एग्जाम की घोषणा कर दी गई है। आप कंपार्टमेंटल एग्जाम की परीक्षा देकर मैट्रिक और इंटर में जो विद्यार्थी फेल होंगे वे सफल हो जाएंगे। तो चलिए क्या है अपडेट उसके बारे में हम लोग देखते हैं। यह आपका रांची वरीय संवाददाता के पेपर में छपा हुआ था। इसके द्वारा यह बताया जा रहा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल अर्थात जैक ने मैट्रिक और इंटर की संपूरक परीक्षा के लिए आवेदन मांगा है। अर्थात जो विद्यार्थी फेल हो गए हैं वे एक बार फिर से संपूरक परीक्षा के फॉर्म को भरकर पास हो सकते हैं। उसके लिए 26 जून से मैट्रिक और 27 जून से इंटर के फॉर्म भरा जाएगा, जो आपके कॉलेज में भरा जाएगा। आप उस वहाँ पर जाकर अब इस फॉर्म को फिलअप करके फिर से मैट्रिक पास कर सकते हैं, इंटर पास कर सकते हैं। मैट्रिक के अभ्यर्थी बिना विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन फॉर्म 26 जून से 5 जुलाई तक भर सकते हैं और चालान प्राप्त कर सकते हैं, जबकि बैंक चालान के माध्यम से शुल्क 7 जुलाई तक भरा जा सकता है। वही विलंब शुल्क के साथ 6 से 8 जुलाई तक फॉर्म भरा जाएगा। वही इंटर के लिए 27 जून से 5 जुलाई तक बिना विलंब शुल्क के फॉर्म भरा जाएगा। बैंक, बैंक चालान के माध्यम से 7 जुलाई तक शुल्क जमा होगी। वही विलंब शुल्क के साथ से 6 से 8 जुलाई तक आवेदन किया जा सकता है और 10 जुलाई तक बैंक चालान के साथ शुल्क जमा कर सकते हैं। इस तरह से आप लोग को यहाँ पर बताया गया है।
इसके साथ ही पूर्व में दिए गए यूज़र आईडी एवं पासवर्ड का इस्तेमाल करें। संपूर्ण परीक्षा के लिए आवेदन भरने के लिए पूर्व में दिए गए यूज़र आईडी और पासवर्ड का इस्तेमाल किया जाएगा। जैक ने कहा है कि फॉर्म भरने और बैंक चालान के माध्यम से शुल्क जमा करने की तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी। इस तरह से यहाँ पर बताया गया है। तो चलिए इसको बारे में और हम विस्तार से यहाँ पर देखते हैं। यहाँ जो देख रहे हैं यह विज्ञप्ति संख्या पैंतीस दो हज़ार तेईस के द्वारा बताया गया है। संपूरक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के लिए परीक्षा आवेदन पत्र जमा करने के संबंध में एतद द्वारा वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा अवतीर्ण अर्थात फेरी फेल फेल होने वाले सभी छात्र छात्राओं को महाविद्यालय को सूचित किया जाता है कि संपूरक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के लिए आप परीक्षा आवेदन प्रपत्र परिषद के website W W jac Jharkhand government in jac के माध्यम से निम्न कार्यक्रम के अनुसार ऑनलाइन करा सकते हैं। मैट्रिक के विद्यार्थी अर्थात माध्यमिक संपूरक परीक्षा के लिए यहाँ पर विलम्ब विलम्ब शुल्क से आपको छब्बीस छः से लेकर पाँच सात तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद विलम्ब शुल्क अगर लेट करते हैं तो आपको लेट फाइन के साथ छः से छः सात से लेकर आठ सात तक आपको फॉर्म को फिलअप करना है। जबकि इंटरमीडिएट संपूरक परीक्षा वाले विद्यार्थियों के लिए विलम्ब शुल्क बिना शुल्क के आपको सत्ताईस छः से लेकर पाँच सात तक आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना है। जबकि विलम्ब शुल्क के साथ अगर भरना चाहते हैं तो आप छः सात दो हज़ार तेईस से आठ सात दो हज़ार तेईस तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर बताया गया है। तो आई होप यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। फिर इसी तरह से नए नए अपडेट जान जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।